बुच्पुरी सिनेमा की ताजातरिन ख़बरों के लिए बिंदाज भुच्पुरिया के साथ जुड़े ये लाल रंका सब्सक्राइब बटन दमाएं और घंटी के निशान पर क्लिक करें बिंदाज भुच्पुरिया को सब्सक्राइब करना बिलकुल फ्री है मतलब सारी आपको देखते ही जो दिल-गार्डन-गार्डन हुआ है मेरा दिल-गारडन-गार्डन हो गया है और सारे मच्छर भाग गये पहले मैं बहुत परेशान के लगने इतना दूख दर्ध वाला वोला आपको देखे मुझे सच में बहुत खुश होते तो लगता है कि वो जागना है नहीं सोना है तो जाग जाओ तो मुझे आप वह लगते हैं में कभी भी YouTube चैनल जैसे ओन करते हूं ना वहाँ एक तो एसा कुछ आ जाएगा जहाँ पर जैसी प्ले हो जाती है एकदम सापके आवाज जाती है एकदम ऐसे उटके बैठ जाते हैं लेकिन वह आदत रहे गई तो वह जाते जाते भी दो चार साल और जाएंगे खेर वह मेरी अपनी बात है लेकिन बोलती तो आप भी बहुत अच्छी हो आपकी भी आवाज बहुत अच्छी है लेकर देखने लगते कि एक लड़की की रूप में मर्द की आवाज आती तो अभी एक्टिंग की हूँ और डबिंग करके आती हूँ तो मुझे खुद कर लगता है यार लोग ऐसे नहीं सोचे कि स्क्रीन पर यह सीमा सिंग दिख रही है लड़की दिख रही है आवाज मर्द की क्यों आरी पीछे तो मुझे ऐसा फील होता है कि मेरी आवाज सोड़ी स पहना दिया गया है एकदम वह साड़ी और साड़ी पहने बाद लड़के एकदम ऐसे रहती है चलती बहुत चलती है और मैं चलती हूं आसे हैं तो यहां पर मुझे सब लोग टॉम बोई बोल रहे हैं मैं सुलूट करती हूं सारी वह फिल्म को जो साड़ी पहन के 24 गंटा साड़ी पहना बहुत जोखिम का काम है आपको इस तरह देखके मुझे खेसारी भाई की याद आगई वह साड़ी पहन के एक फिल्म के शौट कर दे रहे थे तब भी ऐसी करते थे कभी कभी ऐसे साड़ी उपर करते थे और चलने उनने में तकलिफ होती तो यह से चलते हूं क्योंकि मैं मैं सौंग जब करती तो ज्यादा तर घागरा पहनती उ तो मैं शाड़ी को घागरा बना देती हूं आफ तक और फिर उसके बात में चलती क्योंकि मैं फुल साड़ी में चली नहीं सकती ऑंदे मु घर जाओंगी पती नहीं आपको साडी के लिए जय सकता है उसमें भी सेलेक्शन किया जाता है सिर्फ साडी के लिए यह सकता है मुझे उन औरोतों की आदाती है महिलाओं की आदाती है जो 24 गंटा साडी पहन के घर में रहती है घूंगट डालके खाना और पकाती साडी पहन के तो इतना आसान नहीं है साडी पहनना नहीं जेनरेशन की हैं नहीं मेरी मम्मी गो भी मैं साब को सलूट करते हूं जो 24 गंटे साडी में लपती रहती है गरμी हो या थंडी हो थंडी के लिए अच्छी है साडी है उसके लिए आप्शन्स हो सकते हैं लेकिन अप्जिन नहीं होता कि पूरे कपड़े में लोगों ने तो पूछते में आपको कहीं देखा है ऐसा कभी हुआ है यहां तो कभी नहीं हो सकती है महां तो हिम्मत ही नहीं हो सकती है कि ऐसे कुछ कपड़े पैन ले हूँ मैं यह चाहरा हूँ कि अब फिल्म के बारे में बताइए यह गाड़ी अपकी है बाड़ी की वैसे कैसी लग रही है बहुत अच्छी लग रही है लाल मारूती यह है और किसी और की है बट बहुत अच्छा फील हो रहा है मुझे मैं अपना बोल रही हूं कि गाड़ी में चलाती हूं समच्फर में में तो यह डाल कि लेकिन हम लोग्रों के ॹॉप फिरा सॉय नहीं है तो सारे फिमेल चाल के चलती हैं यह चलती है मैंने काफे फिमेल को देखा जो गाड़िया चल्ती मुझे अच्छा भी लगता diffी लगता है लेकिन मैं खुद बहूत डरती हूं इसलिए डरती हूं क्यों मेरा नेचर है थोड़ा सा कि गाड़ी चला रही थी और अचाना रिंग बजा यह नहीं सोचा कि दो मिनट बाद देखा और ऐसे में अगर दुर्ग हां तो देखिए मेरी वजह से सामने वाले को नुक्सान नहों मेरा नुक्सान एक बार में साइट करते हैं आपको क्या खाना यह बताएं मुझे तो सब कुछ आता है सब मतलब सब आप समुसा आलू पर अचली बहुत सारी सेट्स पर समुसा ही खाते हैं तो समुसा जुमान को लग गया है यह यह वह यूपी भैर की निशानी समुसा बिहार में तो समुसे को सिंगा तो बेखा तो वो था मुंखफली मैं जिए ओ भी बिहार में ने मैं भी खुश होगे यार चलो चाहए को इतने अंदर गावं में फरकी कि तो बदाम लाके देगा मेरे मकुसा के दिर पर या था मुंखळी तो मैं आपने तो बूला बदाम लाएंगे तो बदाम झालें को कॉमेडियन नजर बाहर आता हूँ नजर आ रहा है एक्चली शॉक जादा तर मुझे सब पूछते हैं कि आप क्यों एक्टिंग नहीं करती क्यों एक्टिंग नहीं करती बोलते हैं जो दिल से चीजे निकले वो करनी चाहिए एक शॉक रहा हमेशा डांस का और डांस करते सम मैं कभी कभी प्रेशर मैं सुस नहीं किया कि है इसके भाधी करने इसका दिकना ऐसा मैं फ्री होके जो काम कर सकती वह था आइटम नंबर और उसके अलावा जो मैंने फिल किया है कि अगर एक्टिंग करना चाहूंगी तो सिर्फ और सिफ कॉमेडी में क्योंकि कॉमेडी मु सिफ देखती हूं तो कॉमेडी में देखती हूं और आने वाले समय में काफी बड़ी-बड़ी फिल्में क कर रही हूं रही हूं कॉमेडी में बहुत जल्दी आप लोगों को नज़र आइगा alde het express जिसमें आनन मोहन जी है मेरे साथ में दीपक सिनहा जी हैं काफी सारे एक्टर हैं पाच चार विल मतब कॉमेडियन हैं और एक मैं अके लिए फिमेल हूं उसके अंदर तो मैंने अपडेट भी किया था जी जिनकी जो एक्टर है फिल्म में लव एक्सप्रेस के हीरो है और मैं फर्स्टाइब उनके साथ एक्चुली काम की हूं उनके साथ भी मेरे काफी सीन थे लव एक्सप्रेस आप समझी सकते कि पुरी ट्रेन की कहानी है वह और उसमें मैं पंजाबीन कोडी बनी हूं मेरे बार बार एक डालोग आता है और तुसे ग्रेट हो जी तुसे ग्रे अपने पता दिया आपने देख अब काना की बात लिए आपने कापे कमेडी यह की आपी सोइस्टाइड जिसे है अआप्टिम अपके अपर जौ प्र्सक्ण्य है अब कोमेडी में जादा इंटके है इसा का बहुत का रिए फिल्म करने तो सीमा सीन्क करना चाहेंगीी डिख कौन बना रहे हैं मैं तो सफसे पूछोगी तो कौन बनाएगा नहीं मतलब मेरा पुलना यह है कि हां मैं जरूर करना चाहूंगी वैसे एक फिल्म मेरी आ रही है पहलवान लेकिन उसमें आइटम नंबर किया है लोहा पहलवान येस के को सवामी जी के फिल्म आएगी गुविंदा के साथ पिछली बार बॉल्यूड में देखा था आ गया हीरो में हाला कि यो कब आई कब गई अलग बात है लेकिन मैं मेरी इज़त थी आपने बारे में बता रहा था फिल्म के बारे में बता रहा था आपका गान नो डाउट अच्छा था पसंद आए आपने बहुत अच्छा रहते हैं यह तो खेर बात फिल्म चली नहीं गुविंदा जी कि अलग बात है लेकिन क्या हम फिर से सीमा को बॉल्यूड के किसी इस्टार के साथ नाचते होई देखेंगे या सीमा जी के साथ वो नाचेगा उमीद यह करती हूँ कि मैं किसी के साथ नाचू दोहजर अठरा का एंड होते होते कुछ अच्छी निउस आप लोगों तक दूंगी मैं हिंदी के लिए बोलते ना कि बोलने सच्छा करके दिखाओ मैं उसमें जादा उमीद करती हूँ तो चीजे होंगी सब के सामने अपन आप नजर आएंगी थैंकि सो मच आपने बहुत अच्छी बातें की इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया और आप इसी तरह से रहो आपकी कोई सीमा ना हो और इसी तरह से बिंदास बोलो कि चैनल मेरा बिंदास भुशपुरी आ है बिंदास भुशपुरी देखने वाले सबी दर्शोकों को मेरा धेर सारा प्यार इसारे केमरी के पीछे मेरा कैमरामेन विनोद ना बेहोस हो जाए थैंकि सो मच मुंबभी साना कमलेश्की रिपर्ट करा शुशपुरी से बिंदास बिंदाट झाल झाल झाल